अस्सलाम वालेकुम welcome to mamashi's vlog. कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। चलिए यहाँ पर देखिए जियो मार्ट का मैं जो ऑर्डर करी थी वो आ गया है। Ramadan shopping हम लोग तो नहीं गए तो ऑनलाइन ऑर्डर ही सब कुछ तो मिल जा रहा। थोड़े बहुत रहते बाहर के, जैसे खजूर हो गया वो हम जाके लेके आ जाएंगे इंशाल्लाह, एक दिन में मिल जाता वो कुछ ज़्यादा। अब बाकी का सब कुछ तो हम लोग ऑनलाइन ऑर्डर मंगा, बाकी का सब घर में है, थोड़ा बहुत ऑनलाइन ऑर्डर मंगा लेंगे बोल के सोच के ऑनलाइन ही मंगा ले, ज़्यादा जाके भीड़ जमा फिर जाना लाना। और सबके घर में सबकी तबीयतें भी बिगड़ गई है, पता नहीं क्यों, क्या अचानक से सबकी तबीयतें बिगड़ चुके हैं, सबको ज़ुकाम बुखार ऐसा सर्दी और मालूम भी नहीं सबको अचानक से सर्दी हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग बेटर है अभी। और मुझे कल से स्टार्टिंग हो चुकी है और थोड़ा सा गले में खरखराहट है और थोड़ा सा इचिंग गले में है। अल्हम्दुलिल्लाह कि हम इंशाल्लाह अभी एक दिन, आज एक दिन है तो शायद कल तक ठीक हो जाऊंगी, सैरी करने तक शायद इंशाल्लाह ठीक हो जाऊंगी, नहीं तो खामा खा फिर नहीं, ऐसा नहीं होता। मैं कभी भी रोज़ा नहीं छोड़ी अब तक, मेरे मतलब अब तक मैं जितने भी थे मेरे बचपन से लेकर अब तक मैं अल्हम्दुलिल्लाह पूरे के पूरे रोज़े थी। हाँ, लेडीज़ के जो चुकते हो वो छोड़कर सब कुछ तो मैं थी। अब देखिए यहाँ पर मैं क्या क्या मंगाई थी। तो पहले आ गया था वाह बखरी चाय चाय पत्ता, हम लोग यही मंगाते। मुझे तो चाय का पत्ता का ये ये अभी नॉलेज ही पता नहीं, चाय पत्ता कौन सा अच्छा रहता कौन सा नहीं, मुझे नहीं मालूम। जो भी है मेरी बहन को मालूम वो चाय पत्ती का सब कुछ। मुझे तो चाय मैं पीती नहीं और चाय पत्ती का कौन सी चाय अच्छी रहती कौन सी चाय की पत्ती ख़राब रहती, मुझे कुछ भी नहीं। हाँ मैं बना लेती हूँ, ऐसा नहीं कि चाय नहीं बनानी आता बोल के नहीं, चाय तो मैं बना लेती हूँ। और यहाँ पर देखो क्या निकाल लिया, काजू बादाम जो भी है ना इम्पोर्टेंट चीज़ें जो मीठे में बनते, कुछ सालन में पड़ सकते, तो वे वो जो घर में थोड़े बहुत थे थोड़े बहुत मंगा लिए थे काजू और बादाम। बट बादाम ओके, काजू तो बहुत ख़राब आ गए, मुझे बहुत ये हो गया। नेक्स्ट आ गया दस के जी का हम लोग आशीर्वाद पैकेट मंगा लेते क्योंकि गेहूं का आटा नहीं था घर में, तो इसलिए। अब गेहूं का आटा हम अब सबको मालूम सहरी को क्या खाते सब लोग, पराठे खाते नहीं तो रोटी खाते, रुमाली मतलब फुल्का टाइप खाते, तो इसलिए मैं दस के जी का आटा मंगा ली थी। सब हम हम हमें तो रोटी कोई भी सालन हो तो चले जाता और थोड़ा सा दही रहना।
अल्हम्दुलिल्लाह उससे हमारी सहरी हो जाती। रोटी तो कंपलसरी रहना, रोज़ सहरी में तो रहना, इफ्तारी में तो कुछ भी ऐसा खा लेते ना आइटम वगैरह सब कुछ खाना बनाए तो भी चलता, नहीं बनाए तो भी चलता, बट इफ्तारी में तो रोटी रहना। अब चलो यहाँ पर देखिए हम लोग थोड़ा सा हिम्मत करके हम लोग वो जो क्लीनिंग था ना वो चूल्हे के रूम के पास वो थोड़ा बहुत क्या बोलते पूरा तेल का पूरा लग गया था, वो खिड़की के पास ही है ना हमारा चूल्हा, तो लग गया था, अम्मी वही क्लीन कर रहे थे। तो अब समझो ना को पूरा काम अम्मी से करा रहे, मैं कुछ भी नहीं, सिर्फ फ़ोन ब्लॉगिंग कर रही हूँ, कुछ भी नहीं। मुझे पकाने का था तो इसलिए मुझे पकाने का भी था, हंडियाँ धोने का था, कचरा झाड़ने का था, बंडे पोंछने का था, बहुत सारा काम होता। ऐसा नहीं मुझे सिर्फ एक ही काम नहीं है, मुझे बहुत सारा काम रहता। अब तो काम वाली भी नहीं है तो मुझे पूरा सर पे, मेरे सर पे काम। चलो अम्मी ये पूरा पाक कर लिए तक मैं अब ये पूरा वो तो वो साइड से निकालना, बहुत वो साइड से निकालना बोले तो फिर सीढ़ी रहना। वो एक्चुअली हम लोग एक दिन मैं आपको दिखाऊंगी मैं कैसे क्लीन करती हूँ, वो ग्लासेस वगैरह काट काट कर हम लोग पूरा क्लीन करते हैं। अब फ़िलहाल इतना क्लीन कर लेंगे बोल के अम्मी इतना क्लीन कर रहे थे लगड़ कर जल्दी, क्योंकि मुझे लंच बनाना है। मैं इधर साइड में अम्मी के खोड़ के बोल रही थी जल्दी करो मैं, मुझे लंच बनाना है। और साइड में मैं हंड बर्तन भी धो रही थी उधर। ये दोपहर का टाइम था, दोपहर में कुछ हम लोग लाइट से लंच बना लेते, ऐसा ज़्यादा कुछ भी, भी नहीं बनाए थे। और ये रमज़ान की आपकी तैयारियां कहाँ तक शुरू हो गई, क्या है सब कुछ मुझे प्लीज़ कमेंट में बताइए। हमारी कुछ ज़्यादा कुछ ज़्यादा नहीं हुई, शॉपिंग भी नहीं हुई, कुछ भी नहीं। क्यों बोले तो आप सबको मालूम है हमारा घर पूरा रिनोवेशन रिनोवेशन में है, तो पूरा सब पूरा घर फसारा कहाँ कहाँ पड़ा हुआ है। तो थोड़ा सा हम लोग जहाँ पर हम लोग नमाज़ पढ़ते, जहाँ पर हम लोग इफ्तारी सहरी करते, वहाँ तक हम लोग ठीक कर ले रहे, बाकी का पूरा छोड़ दिए। अब नहीं हो रहा। सीमेंट का काम है, सीमेंट का काम तो मालूम हम लोग मालूम सबको डेली कितना भी करो सीमेंट सीमेंट आती ही रहती, तो इसलिए हम लोग पूरा अवॉइड कर दिए। अब छोड़ो क्या है उसको, कितना भी करो उतना अच्छा रहता। और कमेंट में बोलो कहाँ कहाँ तक हुई, क्या क्या तैयार तैयारी मतलब ये नहीं कि घर क्लीन करना वो करना नहीं, तैयारी रमज़ान की तैयारी मतलब हम जिस्मानी ताकत से घट मतलब स्ट्रॉन्ग रहना, अपने मेंटल या फिज़िकल से स्ट्रॉन्ग रहना। और हम लोग प्रिपेयर होना कि हम लोग रमज़ान के लिए अल्हम्दुलिल्लाह पूरे रोज़े रह सकते। इंशाअल्लाह हने की ताकत दे और क़ुव्वत दे सबको। और कोई भी बुरी चीज़ हो, कोई भी आपकी जो भी चीज़ हो तो वो आप अवॉइड कर सको इस रमज़ान में। इंशाअल्लाह आप जो कोई भी नई चीज़ हो अडेप्ट मतलब अडॉप्ट कर सके वो लाइफ में आप समझो आप कोई भी एक एक सिंपल सा आप कोई सा भी एक सुन्नत हो तो आप फॉलो कर ले सकते, नहीं तो तो और आप समझो मैं लास्ट टाइम मैं समझी थी ये करना बोल के तो अल्हम्दुलिल्लाह अब तक एक साल हो गया, मैं अब तक वही फॉलो कर रही हूँ। ऐसा आप थोड़े से थोड़े से टिप मतलब छोटे छोटे जो सुन्नत रहते हैं आप दिल में बैठा लो तो हाँ ये इस टाइम मैं अडॉप्ट कर लूँगी इंशाल्लाह, आते साल तक मैं इसमें ही रहूँगी बोल के आप अडॉप्ट कर लो, आपको अच्छा रहता। जैसे मैं लास्ट ईयर मैं समझी थी सिर पे से दुपट्टा मैं कभी भी नहीं हटाऊँगी बोल के, ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह एक साल पूरा हो गया तो सिर पर से दुपट्टा मैं कभी भी नहीं हलता हटता। हाँ कोई भी घर में नहीं है, कोई सिर्फ लेडीज़ है तो दुपट्टा मेरा सर पे से निकलता, बट कोई जेंट्स आ गया तो सिर पे दुपट्टा रहता, ऐसा नहीं। हाँ आपको सबको मैं तो कब से हमारा जब से मेरी कॉलेज शुरू हुई जब से हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह बुरख़ा पहन रहे हैं, ऐसा नहीं बुरख़ा हम तो पहनते हैं बट घर में हम लोग जब आते ना तो सिर पे दुपट्टा वगैरह नहीं पहनते थे फ्रैंकली स्पीकिंग, बट अब तो आदत कर ली चुकी हूँ। और यहाँ देखिए अम्मी बना रहे थे क्या डिनर, और यहाँ पर बन रहा था डिनर। डिनर में अम्मी बना रहे थे क्योंकि दोपहर में मैं बना दी थी। डिनर में सिंपल सा कुछ भी नहीं, fried rice टाइप बना रहे थे अम्मी। पहले क्या करिए, पहले स्लाइस कर लिए थे क्या ऑनियंस को अच्छे से जो ग्रेटर में, उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिए, जो गोल्डन फ्राई हुए थे वो बना तल लेना अच्छे से, बरिस्ता टाइप बना लेना। उसके बाद फिर गोल्ड अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्ची आपको टेस्ट के हिसाब से डालना है तो डाल लो, नहीं तो ऑप्शनल है उसका। और इसमें अम्मी डालते थोड़ा सा नमक डाल, आपके टेस्ट के हिसाब से नमक, अच्छे से इसको तल लेना जब तक वो अदरक लहसुन का पेस्ट की बास नहीं जाती, जब तक अच्छी बास नहीं रह जाए। अब उसके बाद थोड़ा सा मतलब जितना आपकी राइस की क्वांटिटी है उतना आप मसाला डालो, रेड चिली पाउडर डालो। हमारा तो समझो दो चार लोगों का चावल था तो एक स्पून उतना डाल दिए थोड़े से, ये मिर्चियाँ सिर्फ खाने के लिए साइड में। अब उसके बाद थोड़े से टमाटर डाल लिए थे अम्मी, जब तक वो गल नहीं जाते अच्छे से पका लेना। सिंपल सा fried rice बोलो या टमाटो राइस बोलो या सिंपल सा राइस, मतलब जो भी। अब इसमें ना कंपलसरी अम्मी क्या डालते हैं मालूम, पुदीना डालते, पुदीने से बहुत मज़े, बहुत एकदम सा अलग सा टेस्ट आता है इसको। अब देखिए ये हो गया क्या, अदरक लहसुन के पेस्ट से पुलाव टाइप बनाते ना, सिंपल सा क्विक एंड सिंपल सा पुलाव टाइप हम लोग बोलते हैं इसको, या masala rice भी बोलो, मिर्ची राइस, थोड़े लोग जहाँ मिर्ची राइस भी बोलते हैं इसको।
और बहुत यम्मी रहता है ये चावल राइस, मुझे बहुत पसंद है, हमारे घर में सबको भी पसंद। अगर कुछ भी घर में मतलब समझो घर में कुछ भी चावल मतलब तरकारी नहीं है, दाल नहीं है और दही भी नहीं है, जस्ट आपको खाना क्विक सा सिंपल सा डिनर बनाना हो या अर्जेंट सी कोई मेहमान आ गया, अच्छा सा उनको डिश रखना हो तो आराम से बना सकते हैं। जस्ट आपके पास कोई सालन है तो आप मेहमान आ गए, आप उनके ऐसा प्लेन राइस रखें तो भी अच्छा नहीं दिखता, तो बोलते हैं ऐसा भी बना सकते हैं। अब ऑलरेडी आपके पास वाइट राइस है तो प्लेन राइस रखना अच्छा नहीं दिखता, तो ऐसा भी आप बना के रखो उनके सामने, बहुत अच्छा से यम्मी सा आता और मेहमान पसंद भी करते। सिंपल सा राइस है भाई, ज़्यादा कुछ भी नहीं, सिर्फ बगा हम लोग जब जैसे बघारा खाना पकाते ना सेम वैसे ही। क्या बोले थे इसमें हम लोग पहले अदन डालते थे, उसमें दम देते थे, ऐसा कुछ भी नहीं, सिर्फ बघार के हम लोग जैसे लेमन राइस हो गया, पुली होरा हो गया या कोई fried rice हो गया, ऐसा बनाते ना सेम वैसे ही है चीज़। अब देखिए अम्मी लोग पूरे लोग खा लिए थे। मैं क्या कर रही थी जब तक थोड़ा सा काम था मेरा। अब यहाँ पर देखिए कितना यम्मी लग रहा ना, मुझे मुंह में पानी आ रहा अभी भी, मुझे बहुत पसंद है ये। देखिए इतनी इतनी बड़ी हाँ ये मिर्चियाँ सिर्फ खाने के जैसे साइड में हम लोग मिर्ची तल दाल राइस में या कुछ मिर्ची तलते ना ऐसा। अभी यहाँ देखिए सब लोग खाने के बाद इतना बचा था, ये मेरा टाइम, ये मेरा हिस्सा है इतना सा, क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम था तो मैं थोड़ा सा काम कर रही थी, जैसे बर्तन धोना था। अब देखो काम वाली नहीं है तो बर्तन तो हमेशा पड़ते ज़्यादा रहते, वो सिंक कभी भी खाली नहीं होता, जैसे वो बरकत की सिंक रहती है वो हमेशा रहती उसमें। कौन कौन इसको मानता प्लीज़ कमेंट में बताओ। और रमज़ान आने वाला है तो अब इतनी बरकत हो जाती है हंडियों की, तो बोलो बर्तनों की थी फुल बरकत रह जाती है अब सही में। अब देखिए पूरा सा क्लीन करके <laughs> मैं डाल ले रही हूँ पूरा चावल, क्यों कोई भी खाने वाला नहीं है, फ्रिज अब फ्रिज भी नहीं है। अब सोच रहे फ्रिज वहीं पर रख दे के गांव में एक ले लेंगे बोल के सोच रहे। अब रमज़ान आ रहा एक दो तीन दिन में, वो क्या है फ्रिज जाके हम लोग बुक कर देते, एक दो दिन में ला के फिट भी कर देता है, इतना क्या ज़्यादा भी नहीं है जस्ट। और फिर कमेंट में बोलो फ्रिज कौन सी अच्छी रहती है अपने ये मॉडल्स की। हम लोग बहुत साल हो गए थे, पाँच छः साल हो गए थे, अब फ्रिज का आइडिया भी नहीं है कौन सा लेना क्या नहीं। चलो मेरे साथ भी आप खा लीजिए और मज़ा करिए, मैं जो हम लोग बनाए थे और टेस्ट करिए और मुझे भी बोलिए कैसा है टेस्ट। मैं मजाक कर रही थी, मैं खा लूँगी मेरा डिनर। अब चलो मैं डिनर करके आपसे फिर मिलती हूँ। अब जब तक आप प्लीज़ मुझे सोचकर और कमेंट कर कर बोलो कि क्या कौन सी फ्रिज अच्छी रहती, मुझे फ्रिज लेना है। तो हम लोग डिसाइड हो गए गांव से लेके आए तो कैसे भी फ्रिज ख़राब हो जाती शिफ्टिंग में, उसका गैस निकल जाता, कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम देता। तो अम्मी बोले, सब लोग बोले नको उधर ही रख देंगे गांव में ही, कहीं मदरसा में या कहीं पर रख देंगे बच्चों के लिए, अब नई फ्रिज हम ले लेंगे। चलो अच्छी बात है, ठीक है।
वो वापस आज तक भी रिपेयरी होती भी नहीं होती, नहीं मालूम। और कुछ प्रॉब्लम आया तो फिर सिर में दर्द अलग, शिफ्टिंग के पैसे भी देना इसको, और ख़राब होगी तो वो भी पैसे भी वेस्ट। चलो अब भी एक निवाला ले लो मेरे तरफ से। अब इसमें क्या अच्छा कि हमें मिर्ची है ऑलरेडी साइड में, मैं एक प्याज ले लूँ तो उतना ज़्यादा कुछ भी नहीं लेते। अगर दही आपके दही होना है तो भी ले सकते हैं, बट मुझे थोड़ा सा स्पाइसी चाहिए फ्रैंकली। इधर देखो मैं पी रही थी लंच करने के बाद, थोड़ी देर के बाद सोने के बेड टाइम से पहले मैं पी रही थी ग्रीन टी। और आप भी बोलो ग्रीन टी कौन कौन पीते, कभी कभार पीती हूँ कभी कभार नहीं। मेरा इतना ऐसा रूटीन नहीं है ग्रीन टी का हमेशा पीना बोल के, जब मन चाहा जब ग्रीन टी पीती हूँ, नहीं तो नहीं। चलो आप भी मेरे साथ ग्रीन टी पियो और मुझे भी कमेंट में बोलो प्लीज़ रमज़ान की तैयारी कहाँ तक हुई और फ्रिज कौन सी लेना मैं, और कोई सी भी नई हैबिट और नया सूरा प्लीज़ प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए इस रमज़ान में। चलो मैं चलती हूँ, दुआ में याद रखिएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जाते जाते अल्लाह हाफिज़।